नमस्हार दोस्तों यह देखिए वीटा के गुरू अन्रस्ट्रीज की तरफ से लगाया गया आटोमेटिक निपल ड्रिंकिंग सिस्टम विद कम्प्लीट विंचिंग सिस्टम इसकी मदब से देखिए पहले जो मैनुवल ड्रिंकर यूज करते थे मैनुवल ड्रिंकर से बहुत ही तरह की अंदर गंदगी होती थी कीचड होता था वो अब ना के बराबर होता है अब देखिए इसमें हम निपल लगा देते हैं निपल के सासाथ नीचे कप होता आप देख रहे हैं यह मूर्गी आराम से निपल से अपनी जुरूद के हिसाब स से पानी पी सकती है इसको बार-बार भदने का जंजट कतम नीचे कीचड होने का जंजट कतम त्यूंकि इसमें नीचे जो हमने कप लगाया हुआ है देखिए बायचंस अगर एक अधर ड्रॉप गिर भी जाता है तो कुछ मुर्गियां जो है वो डिरेक्ट कप से पानी पी ल नीचे कर सकते हैं अभी आप देखेंगे यह जो सेंटर वाली रूफ है इस लाइन को हम अभी आटोमाटिक विंच सिस्टम की हेल्प से इसको और हैट इसकी इंक्रीज करेंगे करिए सेचिन भाई उपर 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 यह देखिए कितना इजी है और आप जहां से देखेंगे तो हाइट देखिए इन दुनों निपपल की जो लाइन है इनकी दोनों की हाइट में कितना डिक्रेंस है और कितमा इस यह स्टार्टिंग से लेके अगर आप देखेंगे इस फाहं की जो लंबाई है करिब 200 फीट है अगर आप चाहें तो इसको पूरा च्छत में लगा सकते हैं मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि अभी बर्ड्स हैं तो उनको थोड़ी दिक्कत हो जाएगी इसका लेवल नीचे करो कि यह देखिए कितने अराम से बहुत इजी है आप इसकी हाइट को उपर नीचे अड़ेस्ट कर सकते हैं कि अगर आप देख रहे हूंगे तो इसमें हमने इसकी की चोड़ाई जो है लगब चालिस पुट की है हमने इसमें पांच लाइन जो है निपल की लगाई हुई है यह हर एक आच फ्रिट की दूरी पे लगाया जाता है और हर एक लाइन के लिए एक सेपरेट विंच सिस्टम होता है यह जो आप देख रहे हुआ है यह जो तो वो खुद भी गंदी होती है उसके बीमार होने के चांसे बहुत ज्यादा होते हैं अब इसमें निपल में कहा है कि बीमारी फैलने के जो चांसे से हो बिल्कुल ना के बराबर रहते हैं मैं आपको कोई एक रैंडम बर्ड उठा के दिखाता हूं सचिन भाई कोई भी एक सब्सक्राइब करने के बाद आपके फार्मिंग जो है एक लेवल तक हो जाती है अगर आप यह लगवाना चाहें तो इसके लिए आप कॉंट्रेक्ट कर सकते हैं वीटेक एक रूइंडस्ट्री से जिनकी कंपनी मोहाली में बेस्ट है मोहाली पंजाब में उनका एड्रेस में आपको वीडियो के एंड में दे दूँगा तो आप उनसे कॉंट्रेक्ट करक यह कभी भी लगा सकते हैं आपकी जी?